इस प्रणों सॉल करते हैं, question क्या कहता है? question ये कह रहा है कि among the three numbers, the second number is twice the first and also thrice the third if the average of three numbers is 33, the largest number is क्या कह रहा है question में? question में ये कह रहा है कि जो three numbers है और जो दूसरा number है, वो twice है, first के और thrice है, third के, further question में हमें ये कहता है कि इनका जो average है, वो है 33, इन तीनों numbers का तो हमसे कह रहा है largest number बताओ क्या होगा? ठीक है, अगर हम ये मान लें, कि जो third number है, third number है, वो अगर x है, ठीक है? तो जो second number हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा? second number is three times, अगर three x हो जाएगा first number कितना हो जाएगा? first number, first number क्या है? second number is twice the first, second number twice the first, 3 x by 2 हो जाएगा ठीक? further हमें question में ये कहता है, कि इनका average जो है, 3 x by 2, ये जिसका sum कितने के बराबर हो जाएगा? 33 into 3 के बराबर हो जाएगा यहाँ पर अगर 2 LC में लेने है, तो यहाँ जो value आएगी कितनी हाएगी? 2 x, यहाँ 6 x, और यहाँ कितनी आने वाली है? 3 x, और ये कितने के बराबर हो जाएगा? 33 into 3 के बराबर उपर में जो नहीं नमिनेटर में अगर x की value सारी add करने तो क्या हो जाएगा 6, 3, 9, 2, 11, 11, x ये कितने के बराबर जाएगा 33 into 3 into 2 के ये 2 इदर आगया 11 से 33 cancel कर दें तो 3 times जाएगा इड मीन जो x की value निकल के आएगी वो कितनी आ जाएगी 3, 3, 9, 2, 18 आ जाएगी x की value कितनी आ गई 18 आ गई तो हमसे पूछ रहा है कि largest सबसे बड़ा नमबर सबसे बड़ा नमबर क्या है 2nd number 3 x 18 into 3 पूछ रहा है में वो कितना हो जाएगा 54, option 2 54 इस question का सही answer